गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आज आप लोग को एक नए टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ जो मोललता है, ठीक है। मोललता को देखेंगे आप लोग, पहले आप लोगों को डिफाइन कर देता हूँ, उसके बारे में बताता हूँ, ठीक है। तो देखिए मोललता क्या है, ठीक है। सबसे पहले ये बता दूँ मोललता, मोललता, मोलालिटी क्या चीज़, मोलालिटी, क्लियर। ये कहता है क्या है, किसी विलयन के एक हजार ग्राम या एक केजी के विलायक में में उपस्थित उपस्थित विलेय के विलेय के मोलों की संख्या या ग्राम अणुओं ग्राम अणुओं की संख्या को विलयन की मोललता कहते हैं। इसे एम द्वारा सूचित किया जाता है तथा इसका मात्रक इसका मात्रक तथा इसका मात्रक इसका मात्रक मोल प्रति किलोग्राम, यानी किलोग्राम को शॉर्ट में किग्रा लिखा जाता है, मोल प्रति किलोग्राम, जिसको आप लोग क्वेश्चन में लिख सकते हो मोल केजी इनवर्स, मोल केजी इनवर्स होता है। और यह राशि, और यह, यह राशि, यह राशि ताप पर, ताप पर निर्भर, निर्भर नहीं करता है। अर्थात, अर्थात मोललता, मोललता एम इक्वल विलेय, विलेय का द्रव्यमान ग्राम में, इसको स्मॉल डब्ल्यू द्वारा इंडिकेट करते हैं, इंटू एक हजार बटा विलेय का, विलेय का मोलर द्रव्यमान कैपिटल डब्ल्यू द्वारा इंटू विलायक, विलायक का द्रव्यमान ग्राम में। जब आपने यहाँ सूत्र में एक हज़ार का इस्तेमाल करोगे तो विलायक का द्रव्यमान पक्का ही ग्राम में होनी चाहिए, प्रश्न होता है, ठीक है। यदि केजी में अगर विलायक हो जाएगा तो ये सूत्र में इस्तेमाल नहीं करोगे। ऐसा क्यों होता? क्योंकि विलायक यहाँ जो होता है ये एसआई यूनिट केजी में विलायक होता है, तो ये ग्राम वाली यूनिट को हम लोग केजी में बदलने के लिए एक हज़ार से जो भाग देते हैं तो मेन डिवाइडेड रूल यहाँ डिवाइडेड मेन बट्टा तो ये है, और अगर इस बट्टा के नीचे बट्टा ये आता यानी ग्राम में मात्रा में एक हज़ार से भाग देते यही पलट कर सूत्र में एक हज़ार बन जाता है। तो आप लोग ये समझ सकते हो क्या चीज़ बोल रहा है। कह रहे किसी विलयन के एक हज़ार ग्राम या एक केजी विलायक में कोई विलयन है, लेकिन उस विलयन के एक हज़ार ग्राम विलायक या एक केजी विलायक में उपस्थित विलायक के मोल की संख्या कितना है या ग्राम अणुओं की संख्या कितना है, अगर वही तुम्हें पता चल जाता है तो वो कहलाएगा उस विलयन की क्या कहलाएगी, मोललता कहलाती है। और मोललता का मात इंडिकेटिंग करते हुए स्मॉल एम द्वारा, और इसका मात्रक होता है मोल प्रति केजी को किग्रा कहते हैं, ठीक है, किलोग्राम।
और यहाँ वही लिखा हूँ, मोल के जी इनवर्स होता है और यह राशि ताप पर निर्भर नहीं करता। जिस कंसंट्रेशन टर्म में, जिस सांद्रता वाली टर्म में, पद में आयतन नहीं होती उस पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जैसे मैं बार-बार ये बातें बताता हूँ कि मोलरता, मोललता और मोललता और मोल प्रभाज पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि ये द्रव्यमान पर निर्भर करते हैं। क्लियर? अब इस पर मैं क्या करता हूँ, आप लोगों को अंकी प्रश्न न्यूमेरिकल कराता हूँ, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है। देखिएगा आप लोग इसको, आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के लिखते जाएंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। मैं सूत्र को आप लोगों को शॉर्ट में यहाँ लिख देता हूँ, बॉक्स में देखिए, ध्यान रखिएगा। एम बराबर आप लोग विलायक द्रव्यमान को स्मॉल डब्ल्यू आप लोगों ने नीचे देखा, इंटू एक हज़ार किया और बटा में कैपिटल डब्ल्यू किया और यहाँ इंटू में मास ऑफ सोलवेंट कर देते हैं, मास ऑफ सोलवेंट, ठीक है। शॉर्ट में लिख दिया, समझ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप लोगों के पास ऑलरेडी लिटरेचर में रखा हुआ है, ठीक है। मास ऑफ सोलवेंट, सोलवेंट मतलब कि विलायक, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है। पहला क्वेश्चन नंबर एक की बात करने जा रहा हूं, ये मोललता पर आधारित प्रश्न है, ठीक है। देखिएगा तो यहाँ क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन आप लोगों को लिखवाता हूँ स्पष्ट, पहले देखिएगा क्वेश्चन क्या है, ठीक है। कह रहा है कि 20 ग्राम, यहाँ लिख देता हूँ आप लोगों को, 20 ग्राम NaOH, 20 ग्राम NaOH 250 ग्राम जल में, जल में घुला हुआ है तो विलयन की, विलयन की, विलयन की मोललता, मोललता ज्ञात करें। देखिए ध्यान रखिएगा ये चीज़ें आप लोगों को। मैं सबसे पहले बता दूं आप लोगों को यहाँ पर कि यहाँ पर सबसे पहले ये बात ध्यान रखनी होगी कि इसमें ये पता करने के लिए सबसे पहले देखिए एक और तरीका, इसमें अगर चेक करने के लिए पता किया जाता है तो आप लोग मोल की संख्या भी निकाल सकते हो। मोल की संख्या जिसकी अधिक होता है वही विलायक होता है, ठीक है। तो चेक भी कर सकते हो जब जटिल प्रश्न कॉम्प्लिकेटेड आ जाएंगे तब। तो देख चेक भी कर लेता हूँ, देख लेता हूँ। ऐसे देखने से ही इसकी मोल की संख्या अधिक, क्योंकि इसका विलायक कितना होगा ये, ठीक है, और इसका कम होगा। तो मैं ये बता दूं आप लोगों को, सबसे पहले छोटे वाला यहाँ है, छोटा वाला है यहाँ विलायक होगा और ये क्या होगा, विलेय पदार्थ होगा, ठीक है। ये, ये माफ़ कीजिएगा, ये विलय पदार्थ है और ये विलायक है। विलायक क्या है, जल। जल एक विलायक यहाँ पे है, मास ऑफ सोलवेंट का काम, और ये विलय पदार्थ है। तो मैं सबसे पहले ये बता दूं, ध्यान रखिएगा कि दिया गया है, क्या दिया गया ये बात को ध्यान रखनी होगी। देखिए क्या मैं यहाँ ये बताना चाहूँगा कि विलय जो है आपका NaOH है, तो मैं लिख देता हूँ विलय का द्रव्यमान, ठीक है। तो विलय का द्रव्यमान जो है वो भी किस में, ग्राम में, मीन स्मॉल डब्ल्यू, ठीक है। तो स्मॉल डब्ल्यू आपका 20 ग्राम दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए विलय का मोलर द्रव्यमान भी आप लोग देख सकते हैं, विलय का मोलर द्रव्यमान कितना ये भी देख लीजिए। तो मोलर द्रव्यमान का मतलब होता है कैपिटल डब्ल्यू। तो मोलर द्रव्यमान बंधु मैं कैलकुलेट करके दिखाया भी था कि NaOH का मोलर द्रव्यमान जो होता है 40, कैसे, देखिए सोडियम की संख्या 1 और सोडियम की परमाणु भार आप लोग याद किए होंगे 23, प्लस ऑक्सीजन की संख्या यहाँ 1 और ऑक्सीजन की परमाणु भाग 16 होता है, प्लस ये भी 1 और इंटू कितना होता 1, तो होता 23 प्लस 16 प्लस 1 बराबर कितना, 40 ग्राम मोल इनवर्स, ठीक है। ये कैलकुलेशन आप लोग को मैंने कर दिया, तो लेकिन आप लोग करके दिखाना मत, डायरेक्टली आप लोग उसको रफ पे निकाल करके और यहाँ पे क्वेश्चन में रख दिया जाता है, इसको दिखाया नहीं जाता, ठीक है। अब देखो यहाँ करने के बाद अब देखो क्या मिला, विलायक की द्रव्यमान कितनी, ये भी बात ध्यान रखनी होगी। विलायक का द्रव्यमान जो होता है जिसको मास ऑफ सोलवेंट कहते हो, ठीक है, तो ये विलायक का द्रव्यमान आपका है 250 ग्राम है, ठीक है। तो क्या निकालनी है, मोललता, ठीक है ना, विलयन की मोललता। तो मोललता इक्वल क्या होगा, स्मॉल एम इक्वल क्या करना पड़ेगा, व्हाट, ठीक है। सूत्र क्या बोलता है जरा ये भी देख लो, सूत्र कॉर्नर में लिखा हुआ है स्मॉल एम बराबर स्मॉल डब्ल्यू इंटू एक हज़ार। क्यों एक हज़ार ले रहा हूँ बंधु, क्योंकि ये ग्राम में है और ग्राम में जब लेते हैं तो इसको ग्राम को चेंज करने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया है सूत्र में, ठीक है। तो यहाँ ये हो गया कैपिटल डब्ल्यू इंटू क्या होगा, mass of solvent. Mass of solvent का मतलब वही हुआ, देखिए जहाँ हिंदी लिखा हुआ है ये हिंदी, विलायक का द्रव्यमान, mass of solvent, mass of solvent, ठीक है। इसका मतलब हुआ मास ऑफ सोलवेंट का विलायक का द्रव्यमान ग्राम में, ठीक है। इन ग्राम, इन ग्राम, ऐसा क्यों ग्राम लिया हूँ, इसका कारण ये है कि ये ऑलरेडी ग्राम में दिया हुआ है तो नीचे ग्राम लेना पड़ेगा। बट ये बात अब बताता हूँ, एम बराबर आप वैल्यू रखोगे तो स्मॉल डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है, 20 ग्राम इंटू कितना है, इतना है, रख लो, ठीक है। अब आया कितना होएगा, ये होगा कितना बोलो, चालीस, चालीस ग्राम मोल इनवर्स।
Mole inverse into mass of solvent, mass of solvent. अब देखो यहाँ एक हज़ार का इस्तेमाल कर दियो, इसलिए ये अब ग्राम में नहीं रहेगा केजी। ऐसा क्यों, रीजन दिखा दूंगा आप लोगों को रफ करके, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इन अब केजी में लिखोगे। ऐसा क्यों, यही वो एक हज़ार है कि इसमें मैंने भाग दिया था तो पलट कर यहाँ ऊपर चला गया, ठीक है। तो आप लोग कट करके पहले देख लो क्या होता है, एक शून्य से यहाँ दो शून्य, तो एक शून्य से ये कटा, दूसरी शून्य से ये कटा, ठीक है। अब देखो फिर से, तो यहाँ मैं कट करता हूँ, ध्यान रखना, ये कट करता हूँ किससे, चार से, तो आया पाँच, ये कट गया, ठीक है। ये पाँच को काटता हूँ एक बार में तो ये आ गया पाँच, ठीक है। और ये काटा पाँच से तो ये आ गया आपका कितना, दो, पाँच दूना के दस, ये आ गया दो। तो मोलालता आपको कितना मिल गई, अब बताइए आप ही लोग। तो एम बराबर यहाँ पे दिखाता प्रिय बंधु, देखिएगा उसको मैं स्क्रैच मिटाता हूँ, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तो अब मिल गया स्मॉल एम बराबर हम लोग को मिला टू मोल पर केजी इनवर्स, यानी मोल केजी इनवर्स कहो या मोल प्रति केजी, ठीक है ना। तो अतः लिख सकते हो, अतः मोललता, मोललता, ठीक है ना, इक्वल होगा क्या चीज, स्मॉल एम द्वारा भी इंडिकेट करोगे तो ये गलत नहीं है। क्लियर समझ में आया होगा। आगे चलता हूं, बातें करता हूं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग देखेंगे अगली क्वेश्चन मैं देता हूं, आप लोग तुरंत उत्तर देने का प्रयत्न करना, ठीक है। मैं आप लोग को ऐसा करता हूं कि अगला प्रश्न मैं नीचे इधर मैं स्क्रैच करता मिटाता हूं, ठीक है, दूसरी क्वेश्चन की ओर, ठीक है, और मैं देखता हूं, ठीक ना। देखिए देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है। अगली क्वेश्चन ये कह रहा है कि 4.9 ग्राम NaOH जो है को 100 ग्राम जल में घोलकर विलयन बनाया जाता है। देखिए क्या है, यानी 4.9 ग्राम 9 ग्राम माफ कीजिएगा H2SO4 है, ठीक है, को को 100 ग्राम जल में 100 ग्राम जल में जल में घोलकर घोलकर विलयन बनाया जाता है, विलयन बनाया जाता है। तो विलयन की विलयन की मोललता ज्ञात करें, मोललता ज्ञात करें, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत आसान चीज़ है, आप लोग देख सकते हो, बहुत इजी है बंधु, कोई बड़ी चीज़ नहीं। और जैसे बनाया वैसे ही आप लोग पहले देखो वीडियो को पॉज करके और जल्दी से उत्तर दो, और आप लोग भी बनाओ, मैं भी बनाता हूँ, और आंसर निकालो फटाफट, आंसर निकल जाएगी। देखो कैसे निकालता हूँ, ठीक है। देखिए सबसे पहले ये बात अब मैं शॉर्ट में लिखना प्रारंभ करूंगा, ध्यान रखेंगे आप लोग सब जान चुके हैं, ठीक है। तो देखिए क्या चीज़, सबसे पहले मैं शॉर्ट में लिखना प्रारंभ करता हूँ, ठीक है। दिया गया है, दिया गया है क्या चीज़ दिया गया है, आप लोग जानते हो क्या, ठीक है। विलय पदार्थ ये है और विलायक क्या है, ये जल है, ठीक है ना। विलय पदार्थ ये है, विलायक पदार्थ ये है, ठीक है। तो विलय को आप लोग स्मॉल डब्ल्यू द्वारा करते हो कि नहीं करते हो? करते हो, जरूर करते हो, ठीक है। तो ये इतना ग्राम हो गया। तब इसका क्या करो, कैपिटल डब्ल्यू मोलर द्रव्यमान निकालो, समझ रहे हो ना मोलर द्रव्यमान कैसे, देखो निकाल कर दिखाता हूँ। जैसे H two S O four हो गई, ठीक है ना। देखो तो यहाँ हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, दो, इनकी परमाणु भार कितनी होती है वन, प्लस सल्फर कितना है एक, इंटू कितना परमाणु भार बत्तीस, अब प्लस देखो ऑक्सीजन कितना चार, एक ऑक्सीजन का कितना होता सोलह, ठीक है। तो दो प्लस बत्तीस प्लस चौंसठ जोड़ोगे तो क्या आएगा प्रिय बंधु, अंठानवे ग्राम मोल इनवर्स। तो ये जब लाओगे तो ये आप लोग का अंठानवे ग्राम मोल इनवर्स जो होएगा यही कैपिटल डब्ल्यू की वैल्यू है। क्या है, कैपिटल डब्ल्यू की वैल्यू है। विलायक देखो तो कितना है, यानी मास ऑफ सोलवेंट कितना है, देखो तो mass of solvent, mass of solvent कितना है बताओ, कोई बता सकता है? तो ये सौ ग्राम, हंड्रेड ग्राम है। क्लियर कितना है, हंड्रेड ग्राम है। क्लियर हो गया। तो तुम्हें क्या निकालना है, मोललता, मोललता इक्वल what. अब देखो मैं वहां पे हल कर देता हूं आप लोगों को, देखिए, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो यहां देखें आप लोग तो m बराबर हो जाएगा, आप लोग भी शायद मेरे ख्याल से आप लोग हल कर लिए होंगे, तो 4.9 ग्राम इंटू एक हज़ार, क्यों एक हज़ार ऐसा ले रहा हूं क्योंकि इसका मास ऑफ सोलवेंट ग्राम में है, ये हो जाएगा अंठानवे gram mole inverse, gram mole inverse into हो जाएगा कितना बताइए, mass of solvent 100 gram. Clear है, 100 ग्राम नहीं अब केजी में बदल जाए क्योंकि सूत्र में मैंने ले चुका है। क्लियर है, तो ये क्या हो जाएगी, यहां से कट गया, ठीक है। अब गुणा करते हो बंधु तो क्या आएगा बता सकते हो, गुणा करोगे तो कितना आएगा मेरे को बताओ। तो यहाँ से गुणा करते हो तो ये आ जाएगा 4.9 इंटू दस ग्राम से ग्राम कैंसिल हो जाएगा, बटा में क्या हो जाएगा अंठानवे, क्या हो जाएगा बोलो, तो मोल पर केजी हो जाएगी कि नहीं, क्योंकि ये इन्वर्स है तो प्लस में हो जाएगा, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा ऊपर माइनस में चला जाएगा। क्लियर। अब देखो एम बराबर कितना मिला आप ही लोग बताओ, तो ये हो जाएगा इतना इतना इतना, तो एक अंक पर दशमलव है, एक अंक पर दशमलव बैठा है अंठानवे, ठीक है। तो उनचास दूना के कितना होता है बता सकते हो ना, या आप लोग कर सकते हो, या एम बराबर उनचास बाई अंठानवे, उनचास बाई अंठानवे कटाओगे तो वन बटा टू, वन बटा टू का मतलब होता है कितना बताओ, जीरो पॉइंट फाइव।
क्या हो जाएगा? मोल केजी इनवर्स। ठीक है, आप लोग यहाँ पे और न्यूमेरिकल कराता हूं आप लोग को, ठीक है, देखते जाइए। अगली क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते जा कर रहे हैं आप लोग। क्वेश्चन नंबर मैंने दो तक बता दिया और तीसरा क्वेश्चन जरा देखेंगे। क्वेश्चन को पहले मैं लिख लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को समझाता हूँ, फिर उस पर एक प्रश्न दे दूंगा, दे दूंगा, ठीक है। देखिए क्या है, कह रहा है किसी विलयन के, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किसी, थोड़ा ध्यान देने वाली योग्य बात है, किसी विलयन, किसी विलयन के 900 ग्राम, 900 ग्राम में, ग्राम में विलेय, विलेय का 100 ग्राम, 100 ग्राम उपस्थित है, 100 ग्राम उपस्थित है। यदि, यदि विलेय, यदि विलेय N A O H हो तो, हो तो विलयन की, विलयन की, की मोललता ज्ञात करें। देखिए ये ध्यान रखें आप लोग, सबसे पहले मैं ये समझा दूं कि इसमें है क्या चीज़, ये बात आप लोग को ध्यान रखना होगा। देख लीजिए जरा, मैं अच्छी तरह से पहले इसको बता ही देता हूं। देखिए क्या है ये, देखिए पहले एक कंटेनर ले लेता हूं ताकि ये समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा अलग टाइप से बात कर रहा है। देखिए इसमें क्या है, इसमें क्या क्या है ये बताना चाहूँगा। सबसे पहले ये बात कर रहा है कि कंटेनर में विलयन है। अब विलयन का द्रव्यमान देखिए कितना दिया हुआ है, ये विलयन का द्रव्यमान 900 ग्राम है बंधु, और विलेय पदार्थ कितना है उस 900 ग्राम में ये 100 ग्राम उपस्थित है। ये कौन है? ये आपका विलयन हुआ, ठीक है, और ये आपका विलेय हुआ, विलेय हुआ। तब तो बात है कि मोललता को निकालने के लिए ये आवश्यक है कि विलायक का द्रव्यमान का होना अनिवार्य है, ठीक है। तो विलायक के द्रव्यमान सबसे पहले कैलकुलेट करोगे तब ना। तो देखो आप एक सूत्र आप लोग को मैंने बताया था, जरा याद करो क्या चीज, कि विलयन बराबर होता है विलेय प्लस विलायक। मतलब किसी विलयन में विलय पदार्थ और विलायक पदार्थ जब मिलते हैं तब ना विलयन बनते हैं। तो अगर विलयन में से हम विलेय को घटा दे तो क्या विलायक नहीं मिलेगा? अवश्य मिलेगा, ठीक है। तो यहां मैं विलायक की बात कर लूं आप लोगों के सामने, तो विलायक बराबर आप लोग निकाल सकते हो आराम से क्या चीज, विलयन का द्रव्यमान माइनस विलेय का द्रव्यमान बराबर 800 ग्राम। किसी को शक है तो बात कर लो, ये समझ में आ गया होगा। विलय मिलिए गया, विलायक मिलिए गया, और विलेय का मोलर द्रव्यमान मैं निकाल ही सकता हूं किससे, NaOH के रूप में है, है? तो आसानी से निकाल सकता हूं। तो सबसे पहले मैं लिखना प्रारंभ करूंगा, सोल्व करता हूं इसको, हल करके देखा जाए क्या होता है। हल करें आप लोग, ठीक है। दिया गया, ध्यान रखेंगे बहुत बड़ी चीज नहीं है, बहुत छोटा पार्ट है, ठीक है। देखिए तो दिया गया है, मैं क्या लिखोगे, विलेय का द्रव्यमान पहले देखो क्या है, विलेय का द्रव्यमान किसमें, ग्राम में। विलेय का द्रव्यमान किसमें, ग्राम में, मीन स्मॉल डब्लू ना, स्मॉल डब्लू ना, बिल्कुल। तो स्मॉल डब्लू देखिए तो यहाँ पे कितना है, 100 ग्राम प्रिय बंधु, 100 ग्राम आप लोग ले लो, ठीक है। और देखो, और यहां बात ये भी आप लोगों को समझाना चाहूंगा कि विलयन का द्रव्यमान कितना है भाई, विलयन का द्रव्यमान, विलयन का द्रव्यमान जो है वो आपका 900 ग्राम है। तो क्यों ना विलायक का द्रव्यमान निकाल लिया जाए, ठीक है। विलायक का द्रव्यमान बराबर विलयन माइनस विलय, विलयन माइनस विलय, यानी विलयन का द्रव्यमान माइनस विलेय का, विलेय का द्रव्यमान। किसी को संदेह नहीं होना चाहिए। अब यहां निकाल लो, बराबर कर लो, बराबर विलायक का द्रव्यमान बराबर कितना हो जाएगा, 900 ग्राम माइनस 100 ग्राम एज इक्वल 800 ग्राम। अब देखो विलेय पदार्थ कौन है, NaOH है, तो विलेय का मोलर द्रव्यमान निकाल लो, विलेय का मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान मीन कैपिटल डब्ल्यू ना, कैपिटल डब्ल्यू निकाल लो, कितना होगा, 40 ग्राम। ये कितना बार आप लोगों ने निकाला, 40 ग्राम मोल इनवर्स हुआ कि नहीं हुआ, हुआ, ठीक है। 40 ग्राम mole inverse, mole inverse, clear. तो विलयन का मोललता क्या होगा बताओ, विलयन की मोललता निकालो, विलयन की मोललता मोललता mean a small M equal क्या होगा, व्हाट, ठीक है। चलो सूत्र को पालन करता हूं, सूत्र में बैठाता हूं और वैल्यू को निकाल कर देखा जाए कितना मान आता है, ठीक है। देखिए ध्यान से अब, तो यहाँ पे देखें आप लोग, ये द्रव्यमान है आपका, ध्यान रखेंगे ये क्या है, द्रव्यमान है, क्लियर ना। अब देखिए तो ए स्मॉल एम बराबर ए स्मॉल डब्ल्यू इंटू एक हजार बाई होगा capital W, capital W into mass of solvent, mass of solvent यानी मतलब हिंदी में कहेंगे इसको विलायक का द्रव्यमान, किसमें, ग्राम में। क्यों ऐसा ग्राम, इन ग्राम। क्यों ऐसा ग्राम, क्योंकि विलायक का द्रव्यमान ग्राम में है, इसलिए इसको ग्राम तो सूत्र में हम लोग इस्तेमाल करेंगे एक हजार, इसीलिए इस्तेमाल किया हूं। अब आप लोग को मैं वहां पे सोल्व कर देता हूं ताकि स्पष्ट आप लोग को दिखाई भी दे सके। मैं इसे स्क्रैच करता हूं, मिटाता हूं, ये समझाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया था। ओके, जरा देखेंगे ध्यान से आप लोग। यहाँ पे आप करता हूं क्या चीज कि ए स्मॉल एम बराबर हो गया, सूत्र निकल ही गया। आप लोगों का बताइए ए स्मॉल डब्ल्यू कितनी है, बताइए, हंड्रेड ग्राम। यहाँ देखो प्रिय बंधु, हंड्रेड ग्राम यहाँ है, ठीक ना। तो मैं लिखता हूँ हंड्रेड ग्राम, ठीक है, इंटू एक हजार, इंटू एक हजार बाया क्या चीज बताओ, चालीस ग्राम मोल इनवर्स, ठीक है, इंटू आप लोग कितना इस्तेमाल करोगे, आठ सौ केजी में। क्लियर है। अब देखते हैं, सबसे बेहतर चीज ये कि ये उड़ा दो यहां से, क्या यानी दो चौके आठ, ठीक है, चार बार में दो सौ चौके आठ और दो सौ पाँच इतना होगा। क्लियर हो गया। अब देखिए मैं यहाँ से आप लोग का ऐसा करता हूँ कि इसको करता हूँ पच्चीस, पच्चीस पचे कितना होगा, यहाँ पच्चीस से कट गया यानी पच्चीस चौके सौ, क्लियर हो गया। और यहाँ से मैं फिर उड़ाता इसको फाइव कर देता हूँ प्रिय बंधु, और ये हो गया आठ, ये ग्राम में कैंसिल, या एम बराबर हम लोग को अब मिल गया पच्चीस बटा में आठ, क्या मिल गया मोल, ठीक है ना, मोल केजी इनवर्स, ठीक है। अब देखिए आप भाग देते हो तो आपको मिलेगा कितना, तीन दशमलव तो अड़तीस के चौबीस, कितना आया एक, ठीक है। तो फिर आठ एकम आठ, तो आठ एकम आठ करते दो, तो आठ दूना के सोलह, और फिर आठ पचे चालीस, क्या होगा मोल पर क्या होगा केजी इनवर्स। कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, ये आप लोग समझ गए होंगे बिल्कुल। अब इसके बाद मैं आप लोग एक और प्रश्न कराता हूं, ध्यान दें।
इसे मैं मिटाता हूं, आप लोग अवश्य इसको वीडियो को रोक करके और आप लोग बनाना। चौथी क्वेश्चन इसी टाइप के है प्रिय बंधु, और आप लोग को ये अपने से बनाना भी होगा। मैं आंसर इसका बता दूंगा, ध्यान रखेंगे, देखेंगे, ठीक है। देखिए चौथी क्वेश्चन न्यूमेरिकल का, ये न्यूमेरिकल का चौथी क्वेश्चन क्या बोलता है जरा देखिएगा, ध्यान रखेंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर चार कहता है ये बातें कि उसी टाइप का सेम टू सेम कर दिया हूं, खाली बस आप लोगों को अभ्यास करने के लिए। किसी किसी विलयन किसी विलयन के 900 ग्राम में 100 ग्राम, नौ सौ ग्राम में विलय विलय H two S O four विलय H two S O four सौ ग्राम उपस्थित है उपस्थित है है तो विलयन विलयन की मोललता मोललता ज्ञात करें, ठीक है। तो आप लोग देखेंगे ध्यान से इसको, बस कुछ नहीं, मैं आंसर लिख देता हूं, आप लोग इसको आंसर में क्या करेंगे, आप लोग ऐसा करेंगे बना करके चेक कर लेंगे घर पे, ठीक है। तो ये आएगा आपका कितना आंसर, अगर बात करें मोललता बराबर हो जाएगा वन दशमलव दो सात पाँच, वही क्या होगा मोल पर, मोल पर केजी, मोल पर केजी, ठीक है ना, मोल प्रति केजी होगा। ये आप लोग सोल्व करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो अब आप लोग क्या करें, ऐसा कि तब तक के लिए आप लोग का ये टॉपिक आप लोग कंप्लीट हुआ। और भी न्यूमेरिकल इससे टफ लेवल के बनवाएंगे, बट अभी रनिंग कर रहे हैं, आप लोग रनर पे हैं, इसलिए आप लोग इसको बनाएं। फिर उसके बाद मैं लौटूंगा तो एनसीईआरटी बुक का हर प्रश्न को डील करूंगा, हर प्रश्न को सोल्व कराऊंगा। धन्यवाद।